subscribe intellectual indies and press the bell icon and never miss any update Hello दोस्तों मेरा नाम है साहिल खाल्डण और आप देख रहे है intellectual indies और आज हम बात करेंगे GE metrics के बारे में GE metrics BCG metrics की तरह ही है यह भी आपकी portfolio देखने में help करता है portfolio मतलब मान की चले एक company है जिसके पास 10-10,15-16 अलग अलग divisions है मान के चलते है एक company उसके पास एक ही product है पर वो अलग-अलग country के अंदर operate कर रही है तो अलग-अलग country के अंदर operate करना भी एक अलग SKU कहेगे है SKU को आप SBU भी कह सकते हो strategic business unit एक ही चीज़ है तो अगर आपकी portfolio बहुत बड़ी है तो आप देखना चाहते हो कि मुझे किस portfolio में ज़्यादा invest करना चाहिए कहां पर invest नहीं करना चाहिए कहां से पैसा निकाल लेना चाहिए किस जगा को बेज देना चाहिए मान के चलते हैं एक company है Apple मान के चलते हैं तो Apple के अलग-अलग जगाओं पे SBUs है इंडिया के अंदर भी है पाकिस्तान के अंदर भी है ऐसी हर एक country के अंदर है अब वो हर जगा पे invest नहीं कर सकती भाई एक architecture बनाना पड़ता है आपको building खरीदनी पड़ती है बहुत सारे stores बनाने पड़ते है सब को salary देनी पड़ती है पूरा सब कुछ बनाना पड़ता है तो उस पर पैसा खर्च होता है इंवेस्ट होता है तो company को यह सोचना है कि भाई मुझे वहाँ पैसा लगाना है या नहीं लगाना है वो किस तरीके से हो सकता है वो GE matrix में हमको बता लगा मैं आपको एक बात बता दूँ मुझे की हसने वाली बात है इसका नाम है GE matrix मतलब General Electric matrix पर भाई बनाया McKenzie ने था है कुछ घपले नीचे description में पढ़ ले न अगर आपको detail में जानना है कि कब चलू आ था क्या year था वो था concept की बात करते हैं तो यहां पर क्या किया यहां पर आपने 3 by 3 का matrix बनाया एक जगा पर आप देख रहे हो कि आपकी company की कितनी strength है और एक जगा पर आप देख रहे हो कि वहां पर market की strength कितनी है एक्जांपल के लिए जिसे आईफोन है आईफोन इंडिया के अंदर अच्छा product है या नहीं है अच्छा यह और उसकी competitiveness कितनी है competitiveness भी है असानी के लिए मैं आपको एक chart दिखा रहाता हूं देख लीजिए जो हरा है वहां पर हमको पैसा लगाना है जो नीला है वहां पर हमको पैसा निकालना है और जो की white है जहां पर जो हम diagonal कहेंगे वहां पर हमको पहले एक-एक समझना है कि यहां पर हमको लगाना चाहिए या पर नहीं लगाना चाहिए जैसे कि आप photo में देख रहे हो हमने यह जो graph बनाया है इसका मतलब पैसा निकाल लो जहां पर भी नीला है वहां पर हमको पैसा निकालना है और मान के चलिए कोई ऐसी जगाए जहां पर हमारी competitiveness भी है हमारा product भी बहुत फाड है लोग हमारा product लही जा रहे है तो वहां पर invest करना एक अच्छा option है मतलब वह दोनों चीज़ों में high है अगर आपने BCG metric वाली video देखी होगी तो आपको ये चीज़े अराम से समझ में आ रही होगी और आप relate कर पा रहे होगी तो अगर आपको धंसे सीखना है तो मैं आपको एक छोटा सा होग देता हूँ आप PNG की product लाई ले लो पतांजली की product लाई ले लो पतांजली के सारे product को इस matrix के अंदर बाट के देखो कि कौन सा product कहाँ पे लाई करता है PNG का कोई ले सकता है कोई iPhone के Apple वैपल के अलग-अलग phone के model टैबलेट, laptop, computer इसको बाट सकता है एक कोई भी company लोगर उसको बाट के देखो कि कैसा है उसके बाट अपना analysis लगाओ क्या अगर मैं company का owner होता तो मैं यहाँ पे invest करता या harvest करता या फिर मुझे सोचना पड़ेगा कि मैं क्या करू या ना करू और हाँ जरूरी नहीं है कि सारे के सारे एक ही जगा पे आएगे ऐसा भी हो सकता है कि एक strategic business unit दो तीन जगा के बीच में आ रही हो तो ठीक है दोस्तों इसी के साथ ये वीडियो खतम होती है आशा कर तो आपको अच्छी लगी होगी और समझ में आ गई होगी सबसे important बात तो ये है मीचे comment में मुझे जरूर बताना आपको समझ में आई है नहीं आई है कोई example मिस कर दिया हो मैंने तो तो ठीक है दोस्तों बाई गुड़नाइट शवा गयर खुदा आफिस जब भी आस वीडियो को देख रहे हो जरू समझ में आई हो भी आई हो झाल झाल